ca new course के बारे में अपडेट करने वाले, चाहे आप ca foundation intermediate final का एग्जाम मई जून 24 में देने वाले हो या नवंबर दिसंबर 24 में देने वाले हो, सारे स्टूडेंट्स के लिए है। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स वीडियो को स्किप ना करें। हमारे charteredstudies फैमिली में डेली न्यू स्टूडेंट्स ऐड होते हैं, तो डाउट तो जेन्यून है आना, लेकिन स्टूडेंट्स अगर आपको लगे कि ये वीडियो थोड़ा ज़्यादा समय ले रहा है, ये भी बात मुझे बताना पड़ रहा है। वीडियो को टू एक्स स्पीड नहीं तो वन पॉइंट फाइव एक्स स्पीड में आप लोग देख सकते हो। ऑफिशियल announcement देखने के लिए ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। जैसे ही आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हो, सबसे पहले अपडेट करेंगे ca foundation new course May June 24 के बारे में। इसके बाद अपडेट करेंगे ca intermediate new course के बारे में। इसके बाद अपडेट करेंगे ca final new course May 24 के बारे में। अगर आपको ca foundation का एग्जाम जून 24 में देना, मई में एग्जाम नहीं होगा, जून में एग्जाम होगा, तो जून 24 में अगर आपको एग्जाम देना तो इसके लिए सबसे पहले ca foundation course में रजिस्ट्रेशन करना होगा। सिर्फ एक बार ही रजिस्ट्रेशन करना होता है, रिपीटर स्टूडेंट्स को कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना पड़ेगा। और हाँ, जो लोग भी दिसंबर 23 में फाउंडेशन का एग्जाम नहीं दे रहे हैं तो उनको अगर जून 24 में एग्जाम देना होगा तो कन्वर्जन करना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या है? 1 फरवरी 2024 है। जैसे ही रजिस्ट्रेशन करोगे, पेमेंट करने का वो आखिरी डेट होता है। तो रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आने में 7 से 10 दिन लगेगा। सीडीएस का मेल मैसेज आने में आपको 7 से 10 वर्किंग डेज लग सकता है। इसके बाद ही फ्री में बुक ऑर्डर कर पाओगे। ca foundation new course में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, बुक कैसे ऑर्डर करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार फिर से बोलें, 1 फरवरी 2024 पेमेंट करने का आखिरी डेट है। जो भी स्टूडेंट्स 1 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन करेंगे, 1 फरवरी को भी करेंगे, क्या उसी दिन तो रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज नहीं आएगा ना? उसके बाद तो 7 से 10 दिन तो लगेगा ना। तो पेमेंट करने का सिर्फ आखिरी डेट 1 फरवरी 2024 होता है। मान लेते हैं कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो लोग रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, कंफर्मेशन मेल आ गया, सीडीएस का मेल नहीं आया है, बुक ऑर्डर नहीं कर पा रहे, तो आप बुक कैसे ऑर्डर करना उस वीडियो को देखिए, बुक ऑर्डर करके देखिए, कूपन अप्लाई हो जाता है तो अच्छा बात है, नहीं तो सीडीएस पोर्टल पे जाना, कॉन्टैक्ट अस में मेल आईडी और मोबाइल नंबर शो करेगा, तो सीडीएस वाले से आप लोग बात कर लीजिएगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, चाहे फाउंडेशन, इंटरमीडिएट, फाइनल का स्टूडेंट्स हो, रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, रजिस्ट्रेशन करने के बाद पेमेंट करने के बाद आपको कंफर्मेशन मेल मैसेज नहीं आ रहा है, तो एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करना है, चेक करना क्या आपका एप्लीकेशन सबमिटेड या इन प्रोग्रेस है, तो आराम से वेट कीजिए। अगर वहां पे कोई एरर आ गया तो उसको सही कर दीजिएगा, तो उसके बाद रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं ca intermediate course के बारे में। अगर आपको मई 24 में देना या नवंबर 24 में देना, तो इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन करने का दो ऑप्शन है। या तो आप फाउंडेशन एग्जाम पास करो, इसके बाद इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। दूसरा यह है कि आप फाउंडेशन पास ही नहीं कर पा रहे हो, रजिस्ट्रेशन करने के बाद एग्जाम दे रहे हो लेकिन पास नहीं कर पा रहे हो, या आपको फाउंडेशन का एग्जाम देना ही नहीं है, फाउंडेशन में रजिस्ट्रेशन ही नहीं करना है, तो आप सीधा डायरेक्ट एंट्री से ca intermediate में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। जो लोग ca foundation pass out है तो उनको कैसे रजिस्ट्रेशन करना ca intermediate course में, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि फाउंडेशन पास नहीं कर पा रहे, फाउंडेशन में रजिस्ट्रेशन करने के बाद एग्जाम दे रहे हैं, या उनको फाउंडेशन में रजिस्ट्रेशन ही नहीं करना, उनको सीधा डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन लेना है सीए इंटरमीडिएट। तो अब ध्यान से बातें को सुनना, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हो तो 55% मार्क्स है, इससे 0.1% भी कम होना नहीं चाहिए। या नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हो तो 60% मार्क्स है, इससे थोड़ा भी मार्क्स कम नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा ही होना चाहिए या इसके इक्वल होना चाहिए। या नहीं तो सीएमए या सीएस का सेकेंड लेवल, जैसे कि सीएस का एग्जीक्यूटिव बोथ ग्रुप या सीएमए का इंटरमीडिएट बोथ ग्रुप क्लियर है तो सीधा फाउंडेशन के बिना सीधा आप डायरेक्ट एंट्री से सीए इंटरमीडिएट में जा सकते हो। एक और डाउट आ सकता है कि सीएस एग्जीक्यूटिव का एक ग्रुप क्लियर है या सीएमए इंटरमीडिएट का एक ग्रुप क्लियर है, क्या डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन ले सकते हैं? जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको सीएस या सीएमए रूट से डायरेक्ट एंट्री में एडमिशन लेना है तो बोथ ग्रुप सेकेंड लेवल का क्लियर होना चाहिए। ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स को आईसीएआई ने एक और ऑप्शन दे रखा। अगर आप फाइनल ईयर में हो ग्रेजुएशन के, कुछ कॉलेज ईयरली होता है, कुछ कॉलेज सेमेस्टर वाइज होता है। अगर आप थर्ड ईयर में हो और आपका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का मार्कशीट इंटरनेट वाला भी होगा तो चल जाएगा, थर्ड ईयर का एडमिट कार्ड आपके पास है तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का मार्कशीट और थर्ड ईयर का एडमिट कार्ड को सिंगल पीडीएफ बनाओ, अपलोड कर दो, आपका रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो जाएगा। सेमेस्टर वाइज कॉलेज है तो एक से लेकर के फिफ्थ सेमेस्टर तक का मार्कशीट और सिक्स सेमेस्टर का एडमिट कार्ड अपडेट कर दोगे तो आप प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन कर सकते हो सीए इंटरमीडिएट। कुछ स्टूडेंट्स का डाउट होगा बीच में किसी पेपर में फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में फेल है, एग्जाम बाद में देंगे, या कुछ सेमेस्टर में फेल है, एग्जाम बाद में देंगे, क्या रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो जाएगा? मेरे हिसाब से नहीं होगा, दिक्कत हो जाएगा। क्योंकि मैंने जितना बोला उस गाइडलाइन को तो फॉलो करो। पहले आप पास करोगे बीच के सेमेस्टर में जो फेल हो, या नहीं तो किसी ईयर में फेल हो तो पहले वो पास करो, उसके बाद ही रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। कुछ स्टूडेंट्स का डाउट आ सकता है वो फाइनल ईयर में तो है, वो सिक्स सेमेस्टर में तो है, लेकिन उनका एडमिट कार्ड नहीं आया, तो कोई दूसरा ऑप्शन है? जी हाँ, एक और ऑप्शन है जहां पे मैंने एडमिट कार्ड बोला, अगर आपका वहां पे एडमिट कार्ड नहीं है तो क्या करोगे? कॉलेज में जाओगे। क्वेश्चन यहां पे नहीं, कमेंट बॉक्स में पूछोगे जो चीज मैं बताने वाला हूं। सीधा कॉलेज में जाओगे और बोलोगे बोनोफाइड सर्टिफिकेट चाहिए। अगर कॉलेज वैसे सबको प्रोवाइड कर देता, अगर आप जा करके मांगोगे कॉलेज से कि मुझे बोनोफाइड सर्टिफिकेट चाहिए तो कॉलेज आपको बोनोफाइड सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर देगा। तो जहां पे एडमिट कार्ड मैंने बोला, एडमिट कार्ड अगर आपका नहीं आया फाइनल ईयर का या सिक्स सेमेस्टर का, उस जगह पे बोनोफाइड सर्टिफिकेट को अपडेट करोगे सिंगल पीडीएफ बना करके। इस तरीके से आप प्रोविजनल तो रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन कंफर्म भी हो जाएगा, बुक भी ऑर्डर कर सकते हो, लेकिन दिक्कत ये होगा ना कि अगर आपको एग्जाम देना मई 24 में, तो आपको एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले जब भी आपका एग्जाम फॉर्म फिलिंग हो, वैसे मई 24 का फरवरी में स्टार्ट हो जाता है, तो जब भी आप एग्जाम फॉर्म फिल करना चाहते हो पहले आपको मार्कशीट पूरा ओवरऑल सबमिट करना पड़ेगा, तभी तो आईसीएआई को पता लगे कि आपको 55% है या नहीं है, 60% है या नहीं है। अगर मान लेते हैं आपका रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो गया, उस दिन तक मार्कशीट नहीं आता है तो क्या होगा? तो आप अगर उसके बाद अपडेट करोगे तो नवंबर 24 में एग्जाम दे पाओगे। चाहे आप डायरेक्ट एंट्री से सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, या आप प्रोविजनल करना चाहते हो या आपका ओवरऑल मार्कशीट आ चुका है, 1 सितंबर ही आखिरी डेट है। ये नहीं कि किसी के लिए अलग हो जाएगा किसी के लिए अलग, सबके लिए डायरेक्ट एंट्री का प्रोविजनल हो या नॉर्मल रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, 1 सितंबर 2023 आखिरी डेट है मई 24 में एग्जाम देने के लिए। या फाउंडेशन रूट वाले का भी 1 सितंबर 2023 आखिरी डेट है। 1 सितंबर पेमेंट करने का आखिरी डेट है। जैसे ही पेमेंट कर दोगे उसके बाद तो रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आने में 10 से 15 वर्किंग डेज लगेगा ना। जो स्टूडेंट्स 1 सितंबर को रजिस्ट्रेशन करेंगे कैसे उसी दिन उनका रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आ जाएगा। तो 1 सितंबर जैसे ही 2 सितंबर हो जाएगा और आखिरी डेट हो जाएगा 1 मार्च 2024, तो आपका चला जाएगा सीधा नवंबर 24। तो अर्जेंट वे में मुझे अपडेट करना पड़ रहा है कि 1 सितंबर 2023 आखिरी डेट है। अभी तक सीए इंटरमीडिएट में चाहे फाउंडेशन रूट से अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो और आपको मई 24 में एग्जाम देना, मई 24 में न्यू कोर्स में एग्जाम हो रहा है, तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन कैसे करना, फाउंडेशन रूट से मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डायरेक्ट एंट्री से कैसे रजिस्ट्रेशन करना मई 24 के लिए या नवंबर 24 के लिए, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बुक कैसे ऑर्डर करना ca new course का मई 24 एंड ऑनवर्ड के लिए, इस टॉपिक पे भी डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सीए फाइनल के बारे में। अगर आपको सीए फाइनल का अटेम्प्ट मई 24 में पड़ रहा है न्यू कोर्स में, तो रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या होगा, 1 जनवरी 2024 तक अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो मई 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। नवंबर 24 में अगर आपको एग्जाम देना तो 1 जुलाई 2024 आखिरी डेट होगा नवंबर 24 में रजिस्ट्रेशन करने के लिए, सीए फाइनल में एग्जाम देना है। ca final new course में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, बुक कैसे ऑर्डर करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, साथ में आप लोग charteredstudies के टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे सर्च करना है charteredstudies. स्टूडेंट सच बोलो तो टेलीग्राम से 1 रुपया का अर्निंग नहीं होता। टेलीग्राम बस चैनल बनाया गया आपको हेल्प करने के लिए, तो प्लीज स्टूडेंट्स जरूर ज्वाइन करें टेलीग्राम चैनल को। 80,000 से भी ज्यादा स्टूडेंट्स ज्वाइन करके बेनिफिट ले रहे हैं, तो आप लोग क्यों पीछे हटना, ज्वाइन कीजिए charteredstudies का टेलीग्राम चैनल को। टेलीग्राम पे सर्च करना है charteredstudies. आपके मन में अभी भी कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और announcement मिस ना हो पाए। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो।